भगवान शिक्रिष्ण के बीच में बुआ दैवी समवाद है ये समवाद मास से पाँच हजार वर्षपूरु कुरुचेत नामकिस्थान पर हुआ अग्वत कीता में जीवन के सभी महत्वों प्रश्णों का उप्तर है जैसे हम कौन है, भगवान कौन है, हमें कश्ट क्यों होते है क्या अपनर जन्म होता है, क्या न्यक रहों पर जीवन है हम कैसे इस जन्म और अगले जन्म में सुखी रह सकते हैं हम कैसे भगवत धाम को जा सकते हैं कोई पूछ सकता है कि कुरु छेत्र में हुए महान युद जिसके दौरान भगवतीता कही गई उसका कारण क्या था पाँच हजार वर्ष पहले विजित्र वीरिय नामक एक महान राजा का दिहान्त हो गए क्योंकि उसका बड़ा पुत्र दित्राष्ट जन से अंदा होने के कारण राज्य भार समहाले में असामर्थ था पानू की नित्यू के बाद उसके पाच्च पुत्र जो बाणू के नाम से विख्यात थे जो नियमानुसार राज्य के उत्त अधिकारी बने लेकिन पांड़ भी बालक ही थे अत्य धितराश्ट ने स्वेम राज्य भार समाला धितराश्ट के सोपुत्र थे जो पौरव के नाम से जाने जाते थे जब पांड़ बड़े होका राज्य समहले लायक हुए तो वे सम्पूर राज्य नहीं लेना चाहते थे हालाकि वो उनका नियम संगत अधिकार था वे राज्य को अपने चचेरे भाईयों के साथ बाटना चाहते थे और इस प्रकार राज्य को पांड़ों और कौरों के बीच बाट दिया गया लेकिन कौरों में जेश्ट दुर्योथन अपने भाग से संतुष्ट न था वो सम्पूर राज्य को सोयम ही भोगना चाहता था उसने पांड़ों को मारने के लिए कई शड़यन तुरचे लेकिन वो असफल रहा फिर उसने नियम के विरुथ संपूर राज्य को हरत दिया और पांड़ों को राज्य से निश्टास्थ कर दिया पांड़ों ने फिर पांच गाउं की मांगी दुर्योथन न उतर दिया पांच गाउं तो दूर वो सोयी की नौक के बराबर भी जमीन नहीं दे सकता भगवान शिक्रिष्ण ने जमीन के इस जगड़े को शांतिकों एवं महिसात्मत तरीके से सुलजाने का प्रस्ताव रखा लेकिन दुर्योधन ने ये प्रस्ताव को अस्विकार करते हुए बालों के प्रती युद्र की खोशना कर दी और इस प्रकार महाँ भारत का महान युद्र अवश्यन भावित है युद्र की तैयारी में घर्जन और दुर्योधन दोनों ही भगवान शिक्रिष्ण के पास सहायता मांगने गए भगवान शिक्रिष्ण उनकी मदद मांगने को आए किसी भी व्यक्ति को नहीं टुकराते थे चाहे वे सज्जन हो या दुर्जन भगवान शिक्रिष्ण ने अपनी संपून से नब को एक और कता स्वयं को मार दर्शक के रूप में दूसरी और देने का पस्ताव रखा दुर्योधन ने भगवान शिक्रिष्ण की सेना को जुणा जबकि अर्जन भगवान को मार दर्शक के रूप में प्राप्त करने को सुप्ता इस प्रकार भग्मान शिकले ने हैं